Hello student, welcome to Amresh Vishwakarma YouTube channels. और आज हम लोग क्लास एट के science crop production and management में हम <coughs> एक नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसका नाम है storage of food grains, means अनाज का भंडारण। ठीक है, इसको कहा जाएगा अनाज, अनाज का भंडारण। ये क्या होता है अनाज का भंडारण स्टूडेंट, आइए समझते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट इसमें ये जानना है कि एग्रीकल्चर एक्टिविटी मीन्स खेत की जुताई करना, फिर उसमें इरिगेशन वाटर देना, है ना, मैन्योर देना, ये बहुत सारे हम लोगों ने एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस पढ़ रखे हैं। उनमें सबसे इम्पोर्टेंट होता है student storage of food grains. Storage of food grains means अनाज का भंडारण। स्टोरेज ऑफ फूड ग्रेन्स में क्या होता है कि हार्वेस्टेड क्रॉप्स, फसल को जो काट ली जाती है, काटी गई फसल काटने के बाद उसको threshing, threshed crop, threshed grains, फिर उसकी थ्रेशिंग करी जाती है। फसल काटने के बाद उसकी थ्रेशिंग करी जाती है। थ्रेशिंग करने के बाद जो होता है चाफ यानी कि भूसा भूसी अलग हो जाते हैं और हमारे पास ग्रेन्स जो अनाज बच जाते हैं, है ना, उनको हम लोग क्या करते हैं, जमा करना, ठीक है ना, उनको जमा करना कहलाता है स्टोरेज ऑफ फूड ग्रेन्स। ठीक है, और उनको हम लोग अलग-अलग कंटेनर में जमा करते हैं। लाइक कोई फार्मर जो है, है ना, फार्मर जो है मेटल बीन्स में यानी कि, यानी कि लोहे वगैरह का या टीन का कुछ ऐसा कंटेनर बना होता है जिसमें वो अनाज को रखते हैं, या जूट बैग्स यानी कि बोरी में भी, बोरा या बोरी में भी वो अनाज को जमा करके रखते हैं। या आप गांव में देखेंगे बहुत पहले कि मिट्टी के कंटेनर बने होते थे, वहाँ पर वो चीज़ें अनाज जो है ना रखी जा, रखा जाता था। ठीक है, तो जो फसल काट ली गई, काटने के बाद उसकी थ्रेशिंग करी गई, थ्रेशिंग मतलब अनाज अलग भूसा अलग, उसके बाद उसको क्या करते हैं, dry in the sunshine before store, यानी कि उनको हम लोग फिर क्या करते हैं, धूप में सुखाते हैं, है ना। उस थ्रेशिंग की गई फसल को, अनाज को हम लोग धूप में सुखाते हैं। धूप में ड्राई क्यों करते हैं स्टूडेंट, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है। तो धूप में ड्राई करने के पीछे जो रीज़न जो है, टू रिमूव एक्स्ट्रा मॉइस्चर, उस अनाज के अंदर जो मॉइस्चर है, नमी है, नमी मीन्स अमाउंट ऑफ वाटर, ठीक है, अमाउंट ऑफ वाटर, पानी की मात्रा, तो उस अनाज में जो नमी है बहुत ज़्यादा है, तो एक्स्ट्रा वाटर को उसमें क्या, एक्स्ट्रा वाटर जो है, एक्स्ट्रा मॉइस्चर जो है उसको निकालना होता है। ठीक है, इसलिए हम उसको धूप में सुखाते हैं स्टोर करने से पहले, right. Okay, why drying is necessary. अब यहाँ क्वेश्चन कर रहा है कि ड्राइंग क्यों ज़रूरी है।
ठीक है ना, ड्राइंग क्यों ज़रूरी है ये पूछ रहा है। To prevent the growth of micro organism. अच्छा, अगर आप ड्राइंग नहीं करेंगे, सुखाएँगे नहीं, तो उस अनाज के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में मॉइस्चर रहेगा। अब वो ज़्यादा मात्रा में मॉइस्चर रहेगा, इससे क्या हो जाएगा कि उस पर कुछ माइक्रोब्स यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म डेवलप हो जाएँगे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या होता है स्टूडेंट? माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होता है वो छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म जीव होते हैं जो आपको खुली आंखों से दिखाई नहीं पड़ती है, बट हमारे एटमॉस्फेयर में चीज़ों पर मौजूद होती है। तो अगर हम ड्राई नहीं करते हैं तो उस अनाज के अंदर वाटर का अमाउंट ज़्यादा है, मीन्स मॉइस्चर ज़्यादा है। अब मॉइस्चर ज़्यादा है तो उस पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म लग जाएंगे उस अनाज पर और उसको धीरे धीरे स्पॉइल करने लगेंगे, डैमेज करने लगेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा अनाज स्पॉइलेज, बर्बाद हो जाएगा। तो कुछ हद तक क्या करते हैं कि अनाज के अंदर प्रेजेंट एक्स्ट्रा मॉइस्चर को निकाल दिया जाता है, जिससे कि उस पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अटैक बहुत कम हो जाए और हमारा जो अनाज है, हमारा जो ग्रेन्स है, फूड ग्रेन्स है, वो स्पॉइलेज होने से, बर्बाद होने से बच जाए स्टूडेंट। ठीक है। सो स्टूडेंट, अभी हम लोगों ने देखा कि <clears throat> अनाज को क्या करते हैं हम लोग, ड्राई कर देते हैं, सुखा देते हैं। तो सुखाने के बाद जो फार्मर लोग होते हैं, है ना, सुखाने के बाद जो फार्मर लोग होते हैं वो क्या करते हैं, store, store the dried grains, वो सूखे हुए अनाज को, है ना, उस सूखे हुए अनाज को वो कहाँ रखते हैं, उनके पास जो कंटेनर होता है, कंटेनर्स होता है उनको रखने का, वो, वो जो है या तो मेटल बिन्स यानी कि किसी मेटल का बना हुआ कंटेनर होगा, है ना, इस तरह से मेटल का बना हुआ कंटेनर होगा, है ना, जहां वो रखेंगे, या तो उनके पास जूट बैग्स होता है, बोरी या बोरा होता है, जहां पर वो चीज़ों को जमा करके रखते हैं स्टूडेंट। ठीक है। अब फार्मर से क्या होता है ना कि फार्मर से, फार्मर से बाई करते हैं गवर्नमेंट के एजेंसी। फार्मर से बाई करता है, खरीदता है कौन, गवर्नमेंट एजेंसी। सरकार की जो एजेंसीज होती है, सरकार की जो संस्थाएं होती है, लाइक एफसीआई, एफसीआई, ठीक है, एफसीआई ये क्या करेगी कि सरकार, ये किसानों के पास जो अनाज स्टोर हैं, जमा है, उनको खरीदेगी। स्टूडेंट एफसीआई का फुल नेम हो गया फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, ठीक है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। तो ये एफसीआई क्या करती है, जो एफसीआई, जो सरकारी गवर्नमेंट एजेंसीज है, ये परचेज करती है, ये खरीदती है ग्रेन्स, अनाज को। किससे खरीदती है, ये अनाज को खरीदती है किससे, फ्रॉम फार्मर्स, किसानों से खरीदती है स्टूडेंट, ठीक है। और खरीदने के बाद उनको बड़े-बड़े गोडाउन्स में store it in big godowns, big godowns, बड़े-बड़े गोडाउन्स यानी कि गोदामों में उनको स्टोर कर दी जाती है। अब ये आप सोच रहे होंगे कि किसान जो है, ये जो गवर्नमेंट एजेंसी यानी कि गवर्नमेंट है, वो किसानों से अनाज क्यों खरीदती है? This is the problem है ना, बिफोर अस, ये हमारे सामने एक समस्या है। क्यों खरीदती है? इसलिए खरीदती है कि जब भी कोई कैलमिटी या डिजास्टर लाइक फ्लड, बाढ़ आ गई या ड्रॉट, सूखा हो गया या <clears throat> अर्थक्वेक, भूकंप आ गया, तो किसी तरह से जब नेचुरल डिजास्टर आता है या मैं किसी तरह का मतलब देश में जब प्रॉब्लम आती है, तो वैसे कंडीशन में गवर्नमेंट क्या करती है, अपने पास जमा जो अपने बड़े-बड़े गोडाउन्स में जो उसने जो किसानों से अनाज जमा खरीद कर जमा कर रखा है, उनको क्या करती हैं कि किसान को कम पैसे में अवेलेबल या फ्री ऑफ कॉस्ट में गवर्नमेंट खुद डिसाइड करेगी कि कम पैसे में कब देगी, फ्री ऑफ कॉस्ट में कब देगी, उनको प्रोवाइड कराया जाता है, मतलब हम लोगों को प्रोवाइड कराया जाता है। यानी कि कैलमिटी में in the in the in the in the hour of need, ज़रूरत के समय में वो गवर्नमेंट फिर हमें अवेलेबल भी कराती है कम पैसे में या फ्री ऑफ कॉस्ट में। आप देखते होंगे बहुत सारे लोगों को राशन, राशन कार्ड बनता है, राशन कार्ड बनता है जिसमें लोगों को कम पैसे में अनाज मिलते हैं गवर्नमेंट के जरिए। तो वो अनाज कहाँ से आते हैं? बड़े-बड़े गोडाउन्स में मौजूद जो स्टोर जो अनाज होते हैं उसी को तो डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ठीक है। ये गवर्नमेंट बड़े-बड़े गोदामों में रखती है और जो वहाँ पर बड़े-बड़े गोदाम में क्या देखेंगे कि सरकार जो है ना, बड़े-बड़े गोदाम में सरकार जो है अनाज को क्या करेगी कि गनी बैग्स, बड़ी-बड़ी बोड़ी के अंदर रखती है, है ना, गनी बैग, गनी बैग या उनका बड़ा-बड़ा कंटेनर होता है जिनको बोलते हैं सिलोज, है ना, उनका बड़े-बड़े कंटेनर होता है जिसको सिलोज बोलते हैं। तो यहाँ पर वो चीज़ों को जमा रखती है गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये था student storage of the food. आगे हम लोग समझते हैं। So student, viability of seed क्या है, आइए समझते हैं। वायबिलिटी ऑफ सीड का मतलब होता है कौन सीड वायबल है, सीड वायबल नहीं है, इसका मतलब क्या हो गया? तो सीड वायबल है मतलब कि अगर हम उसको मिट्टी के अंदर लगाएंगे तो जर्मिनेट होने लगेगा। अगर कोई सीड मिट्टी के अंदर लगाने पर उसके जर्मिनेट होने के चांसेस ज़्यादा हैं तो वैसे सीड को बोलेंगे वायबल सीड, ठीक है। और कुछ सीड मिट्टी के अंदर लगाया, जर्मिनेशन नहीं हुआ, मीन्स उससे पौधे प्लांट डेवलप नहीं हुए, इसका मतलब वो नॉन वायबल सीड है, ठीक है। तो हमारे यहाँ जो अनाज जमा है कंटेनर के अंदर, बोनी के अंदर या बोड़ा के अंदर, ठीक है, क्या वो सारे के सारे सीड वायबल होते हैं? कैसे आप चेक करोगे कि वायबल होते हैं कि नहीं? तो हम मिट्टी में हम लगाएंगे उनको, हम एक छोटा सा क्या कर लेते हैं कि छोटा सा एक ऐसा कंटेनर ले लेते हैं, कोई सीड वायबल है कि नहीं, ऐसा कंटेनर ले लेते हैं, उसके अंदर मिट्टी वगैरह ले लीजिए और मिट्टी लेने के बाद सीड वगैरह इसके अंदर डाल दीजिए और वाटर दीजिए, फर्टिलाइज़र दीजिए, है ना, मैन्योर दीजिए, इसको दीजिए। इसमें से आपको लगेगा, इसमें से दिखेगा आपको क्या कि सपोज कीजिए कि आपने इसमें सीड डाला हंड्रेड, हंड्रेड सीड डाला, हंड्रेड सीड इसमें आपने डाला इसको अंदर, और वाटर, मैन्योर, फर्टिलाइज़र, वो सारी इरिगेशन जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है एक सीड को ग्रो करने के लिए, सारी चीज़ें अवेलेबल कराई गई। इसमें से देखा गया कि दो, इसमें से देखा गया कि कुछ ही प्लांट जो हुए यहाँ पर वो ग्रो हुए। <clears throat> मान लीजिए कि 50 सीड ही ग्रो हुए, तो कहा जाएगा कि 100 सीड में 50 सीड वायबल हुआ, मतलब वो उसके अंदर चांसेस हैं, गुड चांसेस ऑफ जर्मिनेटिंग, अंकुरन का क्षमता उसके अंदर मौजूद है। और जबकि 50 ऐसे सीड हुए जो अंकुरित नहीं हुए, जर्मिनेट नहीं हुए, मीन्स वो नॉन वायबल हो गए स्टूडेंट। तो वायबल और नॉन वायबल सीड क्या होता है आपको समझ में आ गया होगा स्टूडेंट। आप देखते हैं कि जब आप अनाज को, कि जब अनाज को आप स्टोर करेंगे बैग्स के अंदर या मेटल बिन्स के अंदर, लोहे के कंटेनर के अंदर या बोड़ी के या बोड़ा के अंदर, तो आप उस समय कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए। Precaution, precaution to be taken, to be taken during, during storing, storing है ना, ग्रेन्स। ग्रेन्स को स्टोर करते समय क्या-क्या सावधानियां बरतेंगे, यानी किसी अनाज को भंडारण करने के समय हमें बहुत सारी सावधानियां बरतनी होती है स्टूडेंट, ठीक है। जैसे एक तो <clears throat> कि वेल ड्राइड जो हमारे पास अनाज होंगे जिसको हम स्टोर करने जा रहे हैं, वो बिल्कुल अच्छे से क्या होना चाहिए, सूखा हुआ होना चाहिए। मीन्स उसके अंदर जो मॉइस्चर होगा, मैक्सिमम मॉइस्चर को आपको बाहर निकाल देना पड़ेगा। कैसे, धूप में हम उसको रखकर, ठीक है जी है। नहीं तो फिर क्या होगा कि आप ऐसे स्टोर कर दोगे तो फिर उसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म लग जाएगा, और या नहीं तो फिर वो बोरी के अंदर ही या मेटल बिन्स के कंटेनर के अंदर ही क्या हो जाएगा, जर्मिनेट होने लगेगा, समझ गए ना। और फिर धीरे धीरे वो क्या हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> और अगर हम जिस कंटेनर में रख रहे हैं, जैसे आगे इसमें ये है कि कंटेनर में हम जो हमारा कंटेनर है जिसके अंदर हम रख रहे हैं, container should be, should be है ना, परफेक्ट, अच्छा होना चाहिए, बेहतर होना चाहिए। लाइक इसमें छेद वगैरह ना हो, हो ना, होल वगैरह ये सब ना हो, जिससे कि चूहे और दूसरे तरह के इंसेक्ट जर्म्स भी मौजूद ना, ना चला जाए उसके अंदर। थर्ड पॉइंट ये देखना है स्टूडेंट कि <clears throat> थर्ड ये देखना है कि आपको जहाँ आप रख रहे हों अनाज को, वहाँ आपको इंसेक्ट से और चूहों से इत्यादि से भी उनको बचाना होगा, समझे ना, इत्यादि से भी उनको बचाना होगा, अदरवाइज नहीं तो क्या करेंगे, पूरा का पूरा अनाज को खा जाएँगे। कुछ केमिकल का भी इस्तेमाल करते हैं जहाँ पर अनाज को हम स्टोर करते हैं, जिससे कि इंसेक्ट, रैट वगैरह ये सब चीज़ें जो है ना आ जाए, ठीक है। और, और नहीं तो क्या करते हैं कि कंटेनर के अंदर नीम लीव्स, नीम के पत्ती का भी इस्तेमाल करते हैं, है ना। उस कंटेनर में, कंटेनर के अंदर जो है <clears throat> अनाज रखा हुआ, अनाज के अंदर नीम के पत्तियों का इस्तेमाल कर देंगे, जिससे कि क्या होगा कि जम्स को ये नहीं आने देगा और अनाज हमारा जो है सुरक्षित रहेगा स्टूडेंट, समझ गए। तो ये, <clears throat> ये था कि आप जब स्टोर कर रहे हो अनाज को तो उस समय कुछ सावधानियां बरतेंगे। तो यहाँ मैंने कुछ बातें डिस्कस करी है। सो स्टूडेंट, अभी हम लोग बात करेंगे ग्रीन रिवोल्यूशन की। ग्रीन रिवोल्यूशन क्या है, जिसको हिंदी में बोलते हैं हरी क्रांति या इसको बोलते हैं हरित क्रांति, ठीक है, हरी क्रांति या हरित क्रांति। सो ग्रीन रिवोल्यूशन क्या है, जिस तरह से इंडिया की पॉपुलेशन बढ़ रही थी, जनसंख्या बढ़ रही थी, इतने सारे लोग थे और हमारे पास जो रिसोर्स थे लैंड, और उस लैंड में सारे जो लैंड थे वो सभी के सभी बहुत ज़्यादा उपजाऊ नहीं थे, तो हम इतने सारे लोगों को खाना कैसे खिलाएंगे, ये हमारे सामने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बनती जा रही थी। तो एक ही उपाय था कि पैदावार को यानी कि प्रोडक्शन को, फूड प्रोडक्शन को, भोजन उत्पादन को ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ाया जाए, ठीक है ना, ताकि हम इतनी बड़ी जनसंख्या को, पॉपुलेशन को हम खाना दे सके, फीड कर सके, खिला सके। तो हरित क्रांति यानी कि ग्रीन रेवोल्यूशन क्या है, a great increase in the production of food grain, particularly wheat. गेहूं के उत्पादन में बेतहाशा वृद्धि, गेहूं के उपज बहुत ज़्यादा हो, इसके लिए एक बहुत क्या किया गया, गेहूं के उत्पादन में बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो, बहुत ज़्यादा उपज हो, इसके लिए क्या किया गया, क्या कि एक प्रोग्राम बनाया गया ताकि गेहूं का पैदावार बहुत ज़्यादा ज़्यादा हो, ताकि इंडिया की जो जनसंख्या है उतने सारे लोगों को हम भोजन मुहैया प्रोवाइड करा सके, है ना। पिछले तीस साल के अंदर जो है हमने जो है पर्टिकुलरली इंडिया में क्या हुआ है कि गेहूं के पैदावार में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई है, है ना, that is known as green revolution. Green revolution में क्या था कि बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र का यूज़ होने लगा, केमिकल्स का यूज हुआ, है ना, फर्टिलाइज़र और केमिकल्स का बहुत ज़्यादा यूज हुआ, और पर्पस एक ही था कि ज़्यादा से ज़्यादा जो फसल उत्पादन है, भोजन उत्पादन है, उसको बढ़ावा देना है ताकि हम इतनी बड़ी जनसंख्या को खाना खिला सकें, ठीक है। तो ग्रीन रिवोल्यूशन <clears throat> में ग्रीन क्यों नाम दिया गया? ग्रीन नाम देने के पीछे एक ही रीज़न था कि पूरे भारत भर में सभी जगह फसल के उत्पादन में वृद्धि कराना। पर्टिकुलरली ग्रीन रिवोल्यूशन जो आया था, जब लाया गया इंडिया में, तो इंडिया के किस किस हिस्से में ग्रीन रिवोल्यूशन सबसे ज़्यादा देखा गया, तो वो पंजाब था। पंजाब में गेहूं का पैदावार में बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई, पंजाब है, फिर हरियाणा है, हरियाणा है और फिर आपका वेस्ट वेस्टर्न यूपी है, उत्तर प्रदेश है। इन जगहों पर ग्रीन रेवोल्यूशन का बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ा और इन जगहों से गेहूं उत्पादन में बहुत ज़्यादा, गेहूं उत्पादन बहुत ज़्यादा हुए, ठीक है। ग्रीन रेवोल्यूशन क्या है? इनॉर्मस फूड ग्रेन्स प्रोडक्शन, बेतहाशा भोजन उत्पादन करना। अच्छा, father of green revolution in India, बाहर इंडिया में ग्रीन रिवोल्यूशन के फादर कौन है? Doctor M S Swaminathan. अच्छा, एम एस स्वामीनाथन है। और ग्रीन रिवोल्यूशन के फादर कौन है ऐसे वर्ल्ड लेवल पर देखा जाए तो डॉक्टर नॉर्मन बोरलॉग, ठीक है। सो स्टूडेंट अभी हम लोग बात कर लेते हैं एनिमल हस्बेंड्री यानी कि पशुपालन, पशुपालन का, पशुपालन की बात कर लेंगे। एनिमल हस्बेंड्री क्या है? पशुपालन जैसा कि नाम से स्पष्ट है, पशुपालन का यानी कि जानवरों को पालना होगा, है ना। और ना केवल पालना, ना केवल पालना, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें होती है। आइए हम लोग समझते हैं एनिमल हस्बेंड्री के बारे में। The practice of feeding and breeding of the practice of feeding breeding and raising the livestock, livestock मतलब पशुधन, पशुधन यानी कि पशु ही समझिए। The practice of feeding breeding and raising the livestock on large scale, बड़े पैमाने पर जानवरों को खाना खिलाना, उनसे उनसे बच्चे पैदा करवाना और उनको पालना पोसना, है ना, उसको कहा जाता है एनिमल हस्बेंड्री यानी कि पशुपालन। अब एनिमल हस्बेंड्री में हम किन किन जानवरों को पालते हैं तो उसमें कैटल्स यानी कि गाय भैंस ये सब आ जाएगी, बकरी भेड़ पोल्ट्री में आता बत्तख हो गया, चिकन हो गया, मुर्गा मुर्गी, फिर ये फिश, ये सभी एनिमल हस्बेंड्री के अंदर आ जाएंगे। एनिमल हस्बेंड्री के क्या ऑब्जेक्टिव है, क्यों किया जाता है animal husbandry? To get milk, ताकि हमें मीट मिले, मीट प्राप्त हो, है ना। तो यहाँ एक चीज़ और लिख देते हैं, टू गेट एग्स, हाँ, to get milk second point, ताकि हमें दूध ज़्यादा मिलते रहे। टू गेट लेबर, ताकि हम जानवरों से मेहनत करा सके, गाड़ियों को खींच सके, खेतों में जुताई कर सके या अन्य किसी पर्पज़ से, या ज़्यादा से ज़्यादा अंडे हम प्राप्त कर सके। सो स्टूडेंट इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में इससे आगे सीखेंगे। Thank you.